जो आपको ध्यान से सुनना पड़ेगा Realme 3 Pro आप लोगको एक polycarbonate back में मिलता है ये कोई glass back नहीं है आपको यहाँ पे 3D curved design मिल जाती है इसके अंदर आपको texture finishing मिलती है प्लस आपको यहाँ पे gradient है और आपको बहुत सारे design के मामले में काफी अच्छा मिलता है लेकिन हाँ यह glass back नहीं है यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा Redmi Note 7 Pro दोस्तों यहाँ पे आप लोगके glass back मिलता है साथ में इस पे Gorilla Glass 5 की production भी दी गई है यह भी आपको gradient finishing में मिलता है लेकिन यहाँ पे दोस्तों यहाँ रखना है Xiaomi एक ऐसी company जो आपको इस price में glass back दी है जो बहुत ही बड़ी बात है लेकिन एक down point यह Redmi Note 7 Pro के अंदर की यह curved नहीं है क्योंकि polycarbonate आपको curved मिल जाता है तो इसमें तुरह सा grip अच्छा मिलता है Realme 3 Pro में जबकि Redmi Note 7 Pro में आपको वैसा नहीं मिलता है अगर इसमें Gorilla Glass 5 की protection नहीं होती तो इसको गिरने से तूटने का डर ज्यादा होता है क्योंकि polycarbonate में गिरने से तूटने का डर नहीं होता है यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा लेकिन Gorilla Glass 5 दे दिया है तो अभी आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जभरत नहीं है मतलब एक बार में नहीं ज़्यादा डाइम गिरेगा तो आपको तूटने का डर होगा तो यह कुछ इनकी डिजाइन में डिफरेंस है और जिसको ग्लास चाहिए वो ग्लास लेगा जिसको polycarbonate चाहिए अगर डर लगता है ग्लास से तो वो polycarbonate लेगा अब बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों दोने की display से तो यहाँ पर काफी सारे चीज़े आपको दोनों में similar देखने को मिलती है Realme 3 Pro में आपको 6.3 इंच की एक Full HD Plus की display मिलती है Redmi Note 7 Pro में आपको 6.3 इंच की display मिलती है Full HD Plus की resolution है लेकिन यहाँ आपको dot notch वाले display मिलती है और यहाँ पर आप लोग ओविसली Gorilla Glass 5 की production भी मिलती है मैंने यहाँ पर दोस्तों दोनों की display में कोई खास clarity में या quality में फर्क नहीं देखा लेकिन यहाँ पर अगर दोनों को पास में रखते हैं दोस्तों तो एक चीज़ अगर आप notice करते हो तो Realme 3 Pro की जो bezel से वो आपको थोड़ा से कम मिलते है अगर आप उसको यहाँ पर Redmi Note 7 Pro से compare करते हो तो अगर आप ओपर देखते हैं नीचे देखते हैं तो Realme 3 Pro में थोड़ा से कम bezels मिलते हैं तो थोड़ा सा मुझे यह display के bezels के मामने में थोड़ा सा सही लगाए अगर मैं इसको Redmi Note 7 Pro से compare करता हो अब बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों दोनों के processor की यानि के performance की तो अब यहाँ पर गेम में मज़ा आता जा रहा है Realme 3 Pro में आप लोगों मिलता है Qualcomm Snapdragon 710 वाला processor यह आपको 2.2 GHz के उपर मिलता है Cryo के आपको 360 वाले course मिलते जहाँ पर दोस्तों यह आपको 10NM वाला processor मिलता है और Adreno 616 के GPU के साथ में मिलता है इसका जो Android score निकल कर आया था वो 1,55,000 का आया था जबकि Redmi Note 7 Pro में आपको मिलता है Snapdragon 675 वाला processor इसमें Cryo 460 वाले course मिलते है यह latest है तो जो CPU है वो अगर आप देखते हैं तो 710 आपको better देखने को मिलता है लेकिन यह आपको 11NM पर मिलता है और Adreno 612 वाला आपको GPU मिलता है अगर यहाँ पर battery efficiency की बात करते है तो आप लोगो Snapdragon 710 वाला सब better मिलता है और GPU की बात करें तो Snapdragon 710 उसके मामले में भी better है यहाँ पर लेकिन Android score इसका देखते हैं तो 1,83,000 की आसपस आया था जैसे कि मैं आपसे कहा था कि इसका CPU आपको better मिलता है लेकिन अब बात करते हैं real performance की तो अगर gaming की बात करता हूँ तो सबसे पहले अगर Asphalt 9 देखते हैं तो Redmi Note 7 Pro में Asphalt 9 काफी lag हो रहा था मैंने इस पर बहुत सारे वीडियो बनाया हूँ और optimization का यहाँ पर मुझे issue लगता है लेकिन मुझे नहीं पता कि Snapdragon 675 में क्यो lag होता है तो यह उनों को थोड़ा fix करना पड़ेगा उसके अलबा Realme 3 Pro में Asphalt 9 एकदम मसके जैसा चलता है बिल्कुल भी lag नहीं होता है तो performance यहाँ पर अभी आपको Asphalt 9 की इसमें बहुत ही बेटर देखने को मिलता है अगर मैं दोनों के PUBG gameplay की बात करता है तो दोनों में ही आप HD में यहाँ पर PUBG खेल सकते हैं इसमें कोई issue नहीं है दोनों ही बहुत ही बड़ी आप perform करता है कोई lag, stutter वगर आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है पर देखने को मिल जाता है उसके अलावा यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं बैटरी की उसके बाद हम बात करेंगे कैमरे की क्योंकि वह तरह सा लेंदी पार होता है तो बैटरी के बात करें तो Redmi Note 7 Pro में आपने को 4000 image की बैटरी मिलती है जहाँ पर QC4 का आपको support मिलता है unfortunately box में आपको कोई भी fast charger provide नहीं किया गया है तो आपको fast charger के अलग से पैसे खर्च करने पड़ेगे तो मैंने यहाँ पर जो fast charger लिया हूँ यह QC3 है क्योंकि QC4 आपको नहीं मिलता है यह QC3 है जो 4500 रुपे मुझे पड़ा है तो इससे आप अपने phone को fast charge कर सकते है Realme 3 Pro में आपको दोस्तों यहाँ पर 4045 image की बैटरी मिलती है 4045 image की जहाँ पर दोस्तों इसके अंदर आपको बॉक्स में 20W का वुक का charger प्रोवाइट के गया है जो version 3.0 के साथ में आता है तो thankfully आपको charger के लिए बागना नहीं पड़ेगा आप इससे अपने phone को fast charge कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों मैंने इनका फिजिकल टेस्ट किया हूँ दोनों में से कौन सा phone fast charge होता है तो वो वीडियो आप थोड़ी दिन में आएगा जरू से चाके देख लेना अब बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों दोनों के camera की और यह वैसे बहुत ही important पार्ट है Realme 3 Pro में आप लोगो 16 प्लस 5 मेगा पिसल का dual rear facing camera मिलता है आपको F1.7 का aperture मिलता है जो primary camera वो Sony IMX519 के sensor के साथ में मिलता है जो flagship level sensor है जो OnePlus 60 में आपको देखने को मिलाता उसके अलबा यहाँ पर आपको 64 मेगा पिसल तक के shots भी मिल जाते है जो आपको इस वीडियो में compare करके बताने वाला हो तो rear facing camera Realme 3 Pro का वैसे काफी powerful आपको मिलता है Redmi Note 7 Pro में दोस्तों आपको 48 प्लस 5 मेगा पिसल का dual rear facing camera मिलता है यह भी आपको एक AI वाला camera मिलता है F1.8 का aperture मिलता है इसमें भी आप 4K वीडियो निकाल सकते है और यहाँ पर भी Full HD में आपको EIS का जो वह support डेखने को मिल जाता है लेकिन यहाँ पर super slow motion आपको नहीं मिलता है और यहाँ पर obviously आप 48 Megapixel वाले pictures क्लिक कर सकते है Realme 3 Pro से compare करता हूँ तो यह बात fact है कि Redmi Note 7 Pro के दिन के samples थोड़े से better निकल करा है अगर आप उसको Realme 3 Pro से compare करते है दोनों कि अगर मैं human portrait shots की बात करता हूँ तो यह भी देख लो दोनों यह वैसे काफी कमाल के निकल करा है लेकिन हाँ Redmi Note 7 Pro से better detail लेता है कुछ इस तरीके का लेकिन एक चीज़ दोस्तों मैंने notice किया हूँ कि Realme 3 Pro actually मैं काफी natural picture लेता है उस time पर जो मैंने feel किया हूँ जब मैंने actually मैं देखा हूँ object को और जब मैंने picture लिया तो Realme 3 Pro बहुत ही natural लेता है और clearly बता देता हूँ कि Realme 3 Pro के जो night samples है वो मुझे Redmi Note 7 Pro से काफी better लगे ये बात अगर आप मानो या ना मानो यही चीज़ मैंने notice क्या हूँ low light के अंदर actually में Realme 3 Pro में आपको बहुत बढ़िया pictures देखने को मिलते है तो वो Redmi Note 7 Pro से better है अब वीडियो के बात करें दोस्तों तो rear camera से मैंने वीडियो निकाला हूँ आप देख सकते हैं दोनों में आपको AIS मिल जाता है ये full HD में निकाला हूँ लेकिन यहाँ पे Redmi Note 7 Pro काफी lag हो रहा था क्योंकि ये आपको एक glass back में मिलता है और धूप के अंदर जब मैंने शूट किया तो phone काफी गरम हो गया था इस वज़े से video भी काफी lag हो रहा था Realme 3 Pro इतना गरम नहीं हुआ इसलिए Realme 3 Pro में आप देखेंगे प्रॉपरली वीडियो निकल कर आईए लेकिन यहाँ पे जो Stabilization वो Redmi Note 7 Pro का मुझे बेटर लगा है अगर उसको Realme 3 Pro से में compare करता हूँ और दोनों वैसे video की quality आप देखते है दोनों का जो focus देखते है वो बहुत ही बड़ी आपको जहाँ पे देखने को मिलता है तो दोनों के जो rear camera है दिन के अंदर Redmi Note 7 Pro ने अच्छा perform किया है night में Realme 3 Pro में किया है अब बात करते हैं यहाँ पे दोस्तों दोनों के selfie की और दोनों में ही वैसे आप लोगो काफी अच्छी selfie मिल जाती Realme 3 Pro में आप लोगो 25 Megapixel की selfie मिलती F2.0 का aperture मिलता है और Redmi Note 7 Pro में आप लोगो 13 Megapixel की selfie मिलती कि Redmi Note 7 Pro की selfie वैसे काफी बढ़िया निकल कर आए थी हाला कि Realme 3 Pro की selfie है अगर Realme 3 Pro से में उसको compare करता हूँ और यहाँ पे selfie वीडियो की बात करता हूँ तो यह देखेंगे यह भी वैसे दोनों का आपको काफी बढ़िया मिल जाता है बस एक ही बात है कि मैंने धूप के वक्ति यह वीडियो निकाला था तो Redmi Note 7 Pro का जो फोन था वो बहुत ही गरम हो रहा था इस वज़े से वीडियो लैग हो रही थी और अगर Xiaomi इसको fix कर देगा तो मुझे actually में अच्छा लगेगा अगर नहीं fix करेगा तो यह actually में एक बहुत ही irritating बात है अब यहाँ पर दोस्तों बात करते है उस पाट की जिसके बारे में आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है Realme 3 Pro में आप लोगो वैसे कोई भी LED notification light नहीं मिलती है जबकि Redmi Note 7 Pro में आप लोगो नीचे के जो bezel से ना उसके उपर LED notification light देखने को मिल जाती है Redmi Note 7 Pro में दोस्तों आप लोगो hybrid slot मिलता है मतलब dedicated microSD card का slot नहीं मिलता है जबकि Realme 3 Pro में आप लोगो dedicated microSD card के slot के साथ में आता है तो बहुत ही अच्छी बात है उसके अलावा यहाँ पर Redmi Note 7 Pro में आप लोगो IR blaster मिलता है जबकि Realme 3 Pro में आप लोगो IR blaster देखने को नहीं मिलता है Redmi Note 7 Pro में आप लोगो MIUI 10 मिलता है N.9 Pi के उपर आता है तो Realme 3 Pro आप लोगो color over 6 पर N.9 Pi के उपर मिलता है लेकिन यहाँ पर downpoint Redmi Note 7 Pro का यह है कि MIUI के इंदर आपको out of the box ads मिलती है बले आप उसको disable कर सकते है लेकिन जो भी आपको out of the box मिलता है तो आपको उसको जिलना पड़ेगा Realme 3 Pro में आप लोगो वैसा कोई ads वगरा यहाँ पर देखने को नहीं मिलती है अब बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों दोनों की ports की तो Redmi Note 7 Pro में आप लोगो type C port मिलता है जो latest है, advance है और काफी convenient है और Realme 3 Pro में आप लोगो कोई भी type C port यहाँ पर नहीं मिलता है यहाँ पर micro USB port म दे दिया है तो उसके द्वारा आप इसको fast charge कर सकते हैं उसके अलावा यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं दोनों के अंदर जो वो wideband support की तो दोनों में ही दोस्तों आप लोगो wideband L1 का support मिल जाता है तो आप Netflix के Amazon के HD content stream कर सकते हैं camera to API के support की बात करें तो यह भी आपको दोनो के अंदर देखनी को मिल जाता है तो वो भी मेरे साफ से काफी अच्छी बात है और यहाँ पर security की बात करें तो दोनों में ही दोस्तों आप लोगो fingerprint scanner और face unlock मिल जाता है और दोनों ही बहुत ही ज़्यादा fast है अपनी जगावा पर दोनों ही आपको काफी अच्छे मिल जाते अब यहाँ पर दोस्तों बात करतें finally conclusion किये यह बहुत important पार्ट है और मेरे लिए वैसे काफी difficult पार्ट है पहले बार ऐसा होगा शायद से मेरे comparison वीडियोस के अंदर मैं किसी को clear winner यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ example यह दोस्तों कि अगर मैं बोलता हूँ Redmi Note 7 Pro बेटर है यह ले लो तो मुझे सबूत देना पड़ेगा तो मैं क्या सबूत दूगा मैं बोलूगा processor इसका अच्छा है तो ऐसा नहीं है Realme 3 Pro वाला Snapdragon 710 भी बहुत ही बेटर मिल जाता है मैं बोलूगा इसका camera अच्छा है तो ऐसा नहीं है Realme 3 Pro का भी camera काफी better है मैं बोलूगा इसकी selfie अच्छी चलो यही ले लो नहीं ऐसा नहीं है Realme 3 Pro का भी camera बेटर है आते हैं तो Redmi Note 7 Pro मिल जाता है तो ले लेना आप पश्टाएंगे नी और अगर आपको Realme 3 Pro मिल जाता है ये ले लेना तो आप पश्टाएंगे नी दोनों ही फोन आपको अपने अपनी जगाओ पर काफी बढ़िया देखने को मिलता है मैं actually मैं दोस्तों मुझे माफ करना मैं clear winner नहीं निकाल पड़ रहा हूँ पा रहा हूँ क्योंकि यही मैंने notice किया हूँ और यही मेरा final conclusion है वैसे आप मुझे comment करके बता है कि आपको क्या लगता है obviously मेरी मैनत जो मैं नहीं किया हूँ इस पर मुझे लगता है कि आप लोग अच्छा ही comment करेंगे अगर आपको यह वीडियो पसंद आए अगर आपको comparison वीडियो पसंद आते हैं तो जरूर इस वीडियो को like करिए बहुत सारे हम वीडियो बनाएंगे और मैं आपनोंको future में और भी बहुत सारे important वीडियो देता रहूँगा मिलते हैं अप सग लिवडों में रहे वेडियो को साथ तिल नाव नवी गरेट देह आए अगरेट एखना करें अगरेट नावेटेज मालिग को ओसा तिल अवस्केप इम कीप स्मालिग